कल के क्लास में हम लोगों ने पढ़ा था वैलेंस बॉन्ड और कंडक्शन बैंड के बारे में। किसी का कमेंट आया था कि सर एनर्जी बैंड क्या है, एनर्जी बैंड के बारे में नहीं जानते हैं। तो देखिए एनर्जी बैंड, एनर्जी बैंड का मतलब क्या होता है, ऊर्जा पट्टी, ऊर्जा पट्टी, है ना। तो बताए थे एनर्जी बैंड जो है दो प्रकार के होते हैं, कौन-कौन सा, एक होता है वैलेंस बैंड और एक होता है कंडक्शन बैंड। जिसको इस दोनों चीज़ के बारे में नहीं मालूम है उसका वीडियो जाकर देख लें, वीडियो पड़ा हुआ है, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। चलिए देखते हैं अब इसके बारे में, वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बारे में। तो सबसे पहले हम लोग वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बारे में पहले ही पढ़ चुके हैं। आज हम लोग क्या करेंगे, आज हम लोग जानेंगे एनर्जी बैंड यानी ऊर्जा पट्टी के आधार पर कुचालक, चालक और अर्धचालक में अंतर स्पष्ट करेंगे। तो हम बताए थे कि कंडक्शन बैंड जो है, कंडक्शन बैंड जो है वो क्या होता है कि आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से भरा होता है, यानी कि ये जो है बाह्य कक्ष, कक्षा क्या होता है, बाह्य कक्षा का यानी बाहर वाले कक्षा का इलेक्ट्रॉन होता है। जैसे हम लोग एल्युमिनियम का उदाहरण लिए थे, एल्युमिनियम में क्या था कि पहला कक्षा में दो इलेक्ट्रॉन और दूसरा कक्षा में आठ इलेक्ट्रॉन रहता है, लेकिन तीसरा जो कक्षा है वो लास्ट कक्षा है उसमें तीन ही इलेक्ट्रॉन रहता है। तो ये आंशिक रूप से भरा हुआ है, पूर्ण रूप से भरा हुआ नहीं रहता है, है ना, आंशिक रूप से भरा हुआ है। लेकिन अगर हम लोग आर्गन की बात लेंगे तो आर्गन का कितना होता है, अठारह। तो आर्गन का अठारह होता है तो पहले में दो, दूसरे में आठ, आठ दो दस, और बाहर में भी कितना हो जाएगा आठ। तो ये पूर्ण रूप से भरा होगा, है ना, जो कि किसी भी विद्युत धारा में इसमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होगा, है ना। तो आज हम लोग इसी के बारे में पढ़ेंगे, है ना। एनर्जी बैंड के आधार पर क्या करेंगे, insulator और semiconductor यानी कुचालक, अर्धचालक और चालक में अंतर स्पष्ट करेंगे। अब insulator पे आते हैं। insulator क्या है, तो देखिए insulator में क्या होता है, इसमें जो कंडक्शन बैंड होता है ना, ये पूरी तरह से भरा होता है और वैलेंस बैंड भी पूरी तरह से भरा हुआ आता है, और इसके बीच में एक गैप होता है, इसके बीच में एक गैप होता है। इस गैप को, ये जो गैप है, इस गैप को हम लोग बोलते हैं फॉरबिडन एनर्जी गैप। इसके बारे में भी चर्चा हम पिछले वीडियो में किए हुए हैं, फिर भी बता देते हैं कि ये बैंड यानी कि कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड को जो अलग करता है उसको हम लोग बोलते हैं फॉरबिडन एनर्जी गैप। क्या बोलते हैं, फॉरबिडन एनर्जी गैप, है ना। तो इसमें जो फॉरबिडन एनर्जी गैप है, फॉरबिडन एनर्जी गैप, ये क्या होता है, ज़्यादा होता है, है ना। insulator में फॉरबिडन एनर्जी गैप क्या होता है, बहुत ज़्यादा होता है, जिसके कारण से इसका इलेक्ट्रॉन, जिसके कारण से इसका इलेक्ट्रॉन जो है वो इसमें कंडक्शन बैंड में नहीं जा पाता या फिर कंडक्शन बैंड का इलेक्ट्रॉन वैलेंस बैंड में नहीं आ पाता है, जिसके कारण से इसमें क्या होता है कि विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है और ये कुचालक की तरह व्यवहार करता है। कैसा व्यवहार करता है, कुचालक की तरह। जब तक इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र एक दूसरे में नहीं होगा, एक दूसरे में इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र नहीं होगा, तो इस ये क्या कैसा का, का, कार्य करेगा, insulator यानी कि कुचालक के तरह कार्य करेगा, है ना। कैसा कार्य करेगा, कुचालक के तरह कार्य करेगा। चलिए अब देखते हैं, जो बात मैंने बताया उसी को मैंने नीचे में लिखा हुआ है। क्या क्या लिखा हुआ है तो चलिए देखते हैं। क्या लिखा हुआ है कि इसमें, इसमें क्या है कि इसमें वैलेंस बैंड पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन से भरा होता है। वैलेंस बैंड जो है ये, ये वाला, ये पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन से भरा रहता है और इसमें कंडक्शन बैंड पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन से भरा होता है। इसमें वैलेंस बैंड भी पूर्ण रूप से भरा होता है और कंडक्शन बैंड भी क्या होता है, पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन से भरा होता है। और कंडक्शन क्या है कि इसमें कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड के बीच में जो गैप है, फॉरबिडन एनर्जी गैप, जिसको हिंदी में वर्जित ऊर्जा अंतराल कहते हैं, ये बहुत अधिक होता है, ये बहुत अधिक होता है, जिसके कारण क्या होता है कि इसका इलेक्ट्रॉन इसमें और इसका इलेक्ट्रॉन इसमें ट्रांसफ़र नहीं हो पाता है और ये insulator की तरह व्यवहार करता है। कैसा व्यवहार करता है, insulator की तरह व्यवहार करता है, है ना। कैसा व्यवहार करता है, insulator की तरह व्यवहार करता है। चलिए अब हम लोग insulator यानी कि कुचालक के बारे में तो जान लिए, अब हम लोग जानेंगे semiconductor यानी अर्धचालक के बारे में। अर्धचालक में क्या होता है कि ये जो कंडक्शन बैंड है या फिर ये जो वैलेंस बैंड है, इसमें क्या होता है इसके बारे में जानते हैं। हम लोग जानते हैं कि वैलेंस बैंड जो होता है वो किसी भी कंडीशन में पूर्ण रूप से भरा होता है, वो चालक रहे, कुचालक रहे या फिर अर्धचालक रहे, ये पूर्ण रूप से भरा हुआ रहता है, है ना। तो इसमें क्या होता है समझिएगा कि इसमें जो वैलेंस बॉन्ड है ना, ये पूर्ण रूप से भरा हुआ रहता है, लेकिन ये जो कंडक्शन बॉन्ड है ये वाला है ना, ये क्या होता है कि जीरो डिग्री केल्विन पर, यानी कि जब टेम्परेचर, जब ताप जो है वो जीरो डिग्री केल्विन रहेगा, जीरो डिग्री केल्विन पर ये जो है ना क्या होता है कि इसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र जो है वैलेंस बॉन्ड में नहीं होता है, वैलेंस बॉन्ड में इससे इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र नहीं होता है। लेकिन जैसे ही हम लोग कमरे के ताप पर आते हैं तो कमरे के ताप पर क्या होता है, कमरे के ताप पर इसका इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या होता है कि कंडक्शन बैंड से वैलेंस बॉन्ड में ट्रांसफ़र होने लगता है। क्यों? क्योंकि, क्योंकि इसके बीच में जो गैप है, ये वाला जो गैप है, इसमें फॉरबिडन एनर्जी गैप, ये वाला गैप, ये बहुत कम होता है, बहुत कम होता है, जिसके कारण से ताप बढ़ने से, इसका ताप बढ़ने से इलेक्ट्रॉन में गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है और उसके कारण से कंडक्शन बैंड से जो है वो क्या होता है, कंडक्शन बैंड से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र कहाँ होने लगता है, वैलेंस बॉन्ड में होने लगता है। किसमें होता है, वैलेंस बॉन्ड में होने लगता है, है ना। कब, कमरे के ताप पर। किस ताप पर होता है, होने लगता है, कमरे के ताप पर। कैसे होने लगता है, जब से जैसे ही कमरे के ताप पर होता है तो टेम्परेचर बढ़ता है और टेम्परेचर बढ़ने के कारण क्या होता है कि इसका इलेक्ट्रॉन जो है वो क्या होता है, आने लगता है किसमें, वैलेंस बॉन्ड में। जैसे ही ट्रांसफ़र होता है तो विद्युत धारा प्रवाहित होने लगती है। तो इसमें दो कंडीशन देखें, एक जीरो डिग्री केल्विन पर ये कुचालक की तरह कार्य करेगा क्योंकि इसमें इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र नहीं होगा, और दूसरा कमरे के ताप पर। किस पर, कमरे के ताप पर। कमरे के ताप पर क्या होता है कि इलेक्ट्रॉन में गतिज ऊर्जा बढ़ जाती है और ये गैप जो है बहुत कम है, गैप बहुत कम है, जिसके कारण से ये गैप जो है तोड़कर वैलेंस बॉन्ड में इसका ट्रांसफ़र होने लगता है, जिस कारण से ये कैसा सुचालक की तरह कार्य करता है। तो semiconductor के बारे में जान गए, उसी के बारे में नीचे में लिखे हैं। चलिए देखते हैं कि क्या क्या लिखा हुआ है नीचे में, है ना। चलिए नीचे में देखते हैं उसी के बारे में। तो क्या है इसमें, इसमें वैलेंस बैंड पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन से भरा हुआ रहता है और इसमें कंडक्शन बैंड जो है वो जीरो डिग्री ताप पर पूर्ण रूप से खाली रहता है। अब जीरो डिग्री ताप जैसे ही रहेगा तो इसमें पूर्ण रूप से इलेक्ट्रॉन रहेगा ही नहीं, तो इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र कहाँ से होगा, खाली रहता है, क्योंकि इस ताप पर वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र नहीं होता है। अब जो है जीरो डिग्री ताप तापक्रम पर क्या होता है कि वैलेंस बैंड से ट्रांसफ़र जो है कंडक्शन बैंड में नहीं होता है, है ना। तो उसी चीज़ को लिखा हुआ है कि इस ताप पर वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र कंडक्शन बैंड में नहीं हो सकता है, जिसके कारण यह कुचालक के तरह कैसा कार्य करता है, कुचालक के तरह कार्य करता है। लेकिन कमरे के ताप पर वैलेंस बैंड से कुछ इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र तापीय ऊर्जा के कारण कंडक्शन बैंड में, अभी तुरंत बताए थे कि जैसे ही कमरे के ताप पर आएगा तो ताप बढ़ेगा और इसका जो है वैलेंस बैंड से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफार्मर ट्रांसफ़र जो है वो किसमें हो जाएगा, कंडक्शन बॉन्ड, कंडक्शन बॉन्ड में हो जाएगा, जिसके कारण ये सुचालक की तरह कैसा कार्य करता है, सुचालक की तरह कार्य करता है, है ना। कैसा कार्य करता है, सुचालक की तरह कार्य करता है। अब देखिए इसमें, इसमें क्या होता है समझिएगा, इसमें वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच में वैलेंस बैंड और कंडक्शन बैंड के बीच में स्थित फॉरबिडन एनर्जी गैप का मान कम होता है। इसमें जो है ना फॉरबिडन एनर्जी गैप का मान क्या होता है, कम होता है। यानी ये जो गैप है, ये वाला गैप, ये क्या है, ये गैप का मान कम है, जिसके कारण से क्या होता है कि ये कमरे के ताप पे आ, पर आने के कारण वैलेंस बॉन्ड से इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र किसमें होने लगता है, कंडक्शन बॉन्ड में होने लगता है, है ना। किसमें होने लगता है, कंडक्शन बॉन्ड में होने लगता है। तो आप लोग इसको फेयर कर लीजिएगा। चलिए तीसरे प्रकार के बारे में हम लोग जानते हैं, उसको हम लोग पहले इसको मिटाना पड़ेगा, उसके बाद हम लोग देखते हैं तीसरे बैंड के बारे में, है ना। तो आप लोग इसको फेयर कर लीजिएगा फिगर के साथ। चलिए तीसरे बैंड के बारे में हम लोग जानते हैं ना। अब देखिए इसमें जो है क्या होता है, ये चालक है। चालक मतलब क्या होता है, कंडक्टर, जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है, है ना, जिसमें विद्युत धारा प्रवाहित हो सकती है। अब देखिए यहाँ कंडक्टर के बारे में जानेंगे। कंडक्टर में क्या होता है कि इसमें जो है ना, ये जो होता है कंडक्शन बैंड, ये क्या है, कंडक्शन बैंड, जिसको सीबी से दर्शाए हैं, ये कंडक्शन बैंड। और ये जो है नीचे में वैलेंस बैंड, ये ओवरलैप रहता है, यानी एक दूसरे के ऊपर चढ़ा हुआ रहता है कुछ परत, इसका ओवरलैप्ड रहता है, मतलब एक दूसरे के ऊपर कुछ ना कुछ जो है ये क्या होता है, चढ़ा हुआ रहता है, ओवरलैप्ड रहता है ये, है ना। इसमें फॉरबिडन एनर्जी गैप होता ही नहीं है, इसमें फॉरबिडन एनर्जी गैप नहीं होता है, है ना, गैप ही नहीं है, ऊपर एक दूसरे पर चढ़ा हुआ है। अब देखिए इसमें क्या होता है कि इसका जो कंडक्शन बैंड और ये जो है कंडक्शन बैंड जो है ना आंशिक रूप से भरा हुआ, आंशिक रूप से भरा हुआ का मतलब हम बताए थे कि जैसे बाहरी कक्षा है ना, बाहरी कक्षा में अगर आठ इलेक्ट्रॉन रह सकता है तो इसमें सात ही इलेक्ट्रॉन है। कितना इलेक्ट्रॉन है, सात इलेक्ट्रॉन है। तो ये खाली तो नहीं है, इसको हम लोग आंशिक रूप से भरा हुआ कहेंगे। क्या कहेंगे, आंशिक रूप से भरा हुआ है, है ना। बताए थे कल इसके बारे में, आप लोग वीडियो सेकंड इसका जो है पीछे वाला देख कर आइएगा तो बेटर समझ में आएगा। उसका लिंक हमने दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में। चलिए देखते हैं। अब इसमें क्या होता है कि अब कंडक्शन बैंड आंशिक रूप से भरा हुआ है और वैलेंस बैंड तो जान जानवे करते हैं कि पूर्ण रूप से भरा ही रहता है। तो इसमें जब ओवरलैप है तो इसमें ताप निर्भर नहीं करता है किसी भी ताप पर, कभी भी। इसमें क्या होता है, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर जो है वैलेंस बैंड से किससे, वैलेंस बैंड से, वैलेंस बैंड से कहाँ चला जाता है, कंडक्शन बैंड में हमेशा होते रहता है किसी भी ताप पर। इसीलिए इसको हम लोग सुचालक की गिनती में रखते हैं। किसकी गिनती में रखते हैं, सुचालक की गिनती में रखते हैं। तो अब चलिए देखते हैं इसके बारे में कि इसमें जो है ना क्या लिखा है इसके बारे में कि इसमें कंडक्शन बैंड आंशिक रूप से इलेक्ट्रॉन से भरा रहता है और वैलेंस बैंड पूर्ण रूप से भरा रहता है। वैलेंस बैंड क्या होता है कि पूर्ण रूप से भरा होता है। वैलेंस बैंड हमेशा याद रखिएगा कि हर कंडीशन में, चाहे वो semiconductor रहे यानी अर्धचालक रहे या insulator रहे, insulator को हिंदी में क्या बोलते हैं, कुचालक रहे, सभी में बैलेंस बॉन्ड क्या होता है, पूर्ण रूप से भरा हुआ रहता है। इसमें कंडक्शन, इसमें कंडक्शन बैंड और वैलेंस बैंड एक दूसरे से ओवरलैप रहता है। कैसा रहता है, ओवरलैप रहता है, जिसके कारण किसी भी ताप पर इसमें विद्युत धारा प्रवाहित होती है। जिसके कारण क्या होता है कि किसी भी ताप पर विद्युत धारा इसमें प्रवाहित होती है, है ना। तो आप लोग इसको इस, इसको जो है फेयर कर लीजिएगा या स्क्रीनशॉट लेकर रख सकते हैं फेयर करने के लिए, है ना। तो हम लोग पीछे से एक बार फिर देख लेते हैं पीछे से क्या क्या हम लोग पढ़े हैं, है ना। चलिए एक बार फिर देखते हैं। insulator में क्या देखें कि इसमें जो है कन, ये जो है कंडक्शन बैंड जो है insulator में ये पूर्ण रूप से खाली रहता है। इसमें कंडक्शन बैंड क्या होता है कि पूर्ण रूप से खाली रहता है। वैलेंस बैंड पूर्ण रूप से भरा होता है, लेकिन ये गैप बहुत ज़्यादा होने के कारण, जिसको फॉरबिडन एनर्जी गैप होने के कारण इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफ़र नहीं हो पाता है। और ये कैसा कार्य करता है, कुचालक की तरह। कैसा कार्य करता है, कुचालक की तरह। वहीं semiconductor में देखते हैं कि सी जीरो डिग्री केल्विन पर क्या होता है कि ये जो ऊपर में कंडक्शन बैंड है ये पूरी तरह से खाली होता है, है ना। लेकिन जैसे ही कमरे का ताप आता, ताप पर आता है तो कुछ इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर, ये ट्रांसफ़र जो है वो क्या होता है कि कंडक्शन बैंड में हो जाता है, कंडक्शन बैंड में हो जाता है, क्योंकि इसका जो गैप है ना, ये वाला फॉरबिडन एनर्जी गैप, ये बहुत कम होता है, है ना। फॉरबिडन एनर्जी गैप क्या होता है, बहुत कम होता है। तो यही है। और कंडक्टर, कन, इसको कंडक्टर के बारे में यानी चालक के बारे में आप लोग जान ही गए हैं। इसका एग्जाम्पल भी यहाँ पर दिया हुआ है। क्या दिया हुआ है एग्जाम्पल के रूप में, डायमंड, है ना। डायमंड मतलब हीरा, हीरा क्या है, कुचालक है, कार्बन का अपरूप है, ये कार्बन का अपरूप है, है ना। आज के लिए इतना ही। कल हम लोग कल के क्लास में पी एन जंक्शन के बारे में पढ़ेंगे। पी एन जंक्शन भी अच्छा चैप्टर है, है ना। पी एन जंक्शन के बारे में पढ़ेंगे। चलिए ठीक है, आज के लिए इतना ही। मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में।